हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो दो चीज़ें जो मेरे मायने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको Fitness रिलेटेड चीज़ों से कोई भी आप वीडियो देख रहे हैं या और ज़्यादा अपनी नॉलेज इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो ये दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे मायने में। और वो दो चीज़ें हैं प्रिंसिपल्स और मेथड्स और अंडरस्टैंडिंग द कंटेक्स्ट। अब इनसे मेरा क्या मतलब है? तो जब भी आप कोई भी यूट्यूब पे वीडियो सर्च करें किसी भी टॉपिक के बारे में, किसी भी Fitness रिलेटेड टॉपिक के बारे में, तो आपको 10 वीडियो मिलेंगे और सारे जो 10 लोग हैं वो अलग-अलग चीज़ें बताएंगे। वो इसलिए क्योंकि वो अपने अलग-अलग डिफरेंट मेथड्स बता रहे हैं। और कोई भी अगर किसी भी चीज़ के बारे में जो भी आप Fitness रिलेटेड चीज़ है उसके कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं और उसे अप्लाई करने के अलग-अलग मेथड्स होते हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको देता हूँ कि जैसे एनर्जी बैलेंस है, जो कैलोरीज इन और कैलोरीज आउट है वो है एक प्रिंसिपल, और जैसे अप्लाई करने के अलग-अलग मेथड हैं वो है डिफरेंट डाइट्स, जैसे कि कीटो, इंटरमिटेंट फास्टिंग या और कोई भी, ये अलग-अलग डाइट्स हैं, ये मेथड्स हैं। और जो सिचुएशन के अंडर आपके जो भी सिचुएशन है जो आपको प्रोवाइडेड है, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड है, understanding the prince, understanding the context और प्रिंसिपल्स और मेथड्स। तो किसी भी चीज़ के प्रिंसिपल्स होते हैं कुछ और उसे अप्लाई करने के डिफरेंट मेथड्स, और जो आपकी सिचुएशन है कंटेक्स्ट के हिसाब से आप उन मेथड्स को अप्लाई करते हैं। तो अगर आप प्रिंसिपल्स को नहीं समझेंगे तो आप मेथड्स के बीच में लड़ाई करते रह जाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि अब जैसे कि काफ़ी कॉमन एग्जांपल लोग <clears throat> पूछते हैं कि कौन सा स्प्लिट बेस्ट है, कि पुश पुल लेग बढ़िया है, अपर लोअर बढ़िया है, फुल बॉडी बढ़िया है। तो सारे स्प्लिट सही हैं कंटेक्स्ट के हिसाब से। और जो इसका मेन प्रिंसिपल होता है आपके स्प्लिट जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो है वॉल्यूम मैनेजमेंट। जो जितना भी आप वर्क कर रहे हैं उसे आप अपने स्प्लिट के हिसाब से जितना भी आप वर्क कर रहे हैं उसे मैनेज करना, उसे अपने ओवरऑल लोड को उसे मैनेज करना, ये इसका मेन प्रिंसिपल होता है। आपका वेट लॉस करना है आपको तो एक आपको कैलोरिक डेफिशिट में रहना पड़ेगा, ये इसका मेन प्रिंसिपल है। तो आप इसे किसी भी डाइट के हिसाब से, जो भी यानी अलग-अलग डाइट है, जो मेथड है, आप उससे अप्लाई कर सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि किसी के लिए कीटो सही है तो और किसी के लिए भी कीटो ही सही होगी, क्या पता और दूसरे, दूसरे पर्सन के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग सही रहे एक कैलोरिक डेफिशिट रहने में। तो जो आपका मेन गोल होना चाहिए वो है कि आप प्रिंसिपल्स को समझें, वरना आप मेथड्स के बीच में लड़ाई करते रह जाएंगे, क्योंकि 10 लोग आपको मिलेंगे और 10 लोग अलग-अलग चीज़ें आपको बताएंगे। तो हर एक, हर एक एग्जाम्पल, हर एक प्रिंसिपल के बारे में, हर एक चीज़ के प्रिंसिपल के बारे में मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता बस। और मेरी जो अगली वीडियो होंगी, मैं अब काफ़ी कंटेंट डालने वाला हूँ यूट्यूब पे, तो मेरा मेन गोल यही रहेगा कि मैं आपको प्रिंसिपल्स को समझाऊँ ताकि आप उन्हें अपने हिसाब से आपके कंटेक्स्ट के अंडर आप उसे अप्लाई कर सकें। तो हर एक प्रिंसिपल के बारे में मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता, बस मैं आपको बेस, बेसिक बता रहा हूँ कि आपको उन्हें समझना चाहिए। जैसे कि मसल गेन का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है कि आपको प्रोग्रेसिव ओवरलोड प्रोवाइड करना पड़ेगा अपनी ट्रेनिंग में। अगर आप वो नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं तो आपकी मसल ग्रोथ नहीं होगी। तो आप वो अलग-अलग मेथड से अप्लाई कर सकते हैं, जैसे वेट इंक्रीज़ करके या रेप्स इंक्रीज़ करके, रेस्ट पीरियड को कम करके। तो जो भी चीज़ आप कोई भी इंफॉर्मेशन ले रहे ले रहे हैं तो आपका मेन गोल ये होना चाहिए कि आप प्रिंसिपल्स को समझें उसके, तभी आप उसे अच्छी तरीके से अप्लाई कर पाएंगे। वरना आप अलग-अलग 10 चीज़ें देखेंगे, 10 चीज़ें 10 लोग अलग-अलग बताएंगे और आप उनके बीच में फंसे रह जाएंगे कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। जैसे कि अब सभी पूछते हैं कि डाइट बता दो, डाइट बता दो, तो अब मुझे नहीं पता कि आपके क्या गोल हैं। और 10, अगर आप 10 जनों से डाइट के पूछेंगे तो 10 अलग-अलग डाइट बताएंगे।
तो कंटेक्स्ट के हिसाब से वो सारी डाइटें सही होंगी, पर आपका कंटेक्स्ट है वो अलग होगा। तो पहला होगा प्रिंसिपल्स और मेथड्स, दूसरा अंडरस्टैंडिंग द कंटेक्स्ट. इसका भी, इसका क्या मतलब है अंडरस्टैंडिंग द कंटेक्स्ट, यानी जो आपकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है, जिस सिचुएशन में हम बात कर रहे हैं आपको उसे समझना पड़ेगा, क्योंकि जितनी भी Fitness Related चीज़ें हैं सब सारी चीज़ें एक चीज़ पे अप्लाई नहीं हो सकती। जैसे कि एक काफ़ी कॉमन एग्जांपल है कि कार्डियो से मसल लॉस होता है या नहीं होता, तो हाँ कार्डियो से मसल लॉस होता भी है और कार्डियो से मसल लॉस नहीं भी होता है। अब इसके दोनों के एग्जांपल देता हूँ। अगर एक हम किसी बॉडी बिल्डर की बात कर रहे हैं जिसे अपने शो पे जाना है और उसके काफ़ी पहले ही काफ़ी ज़्यादा लीन है, कैलोरिक रिस्ट्रिक्ट भी कर रखी है उसने, कैलोरिक डेफिशिएंट में है, और वो ज़्यादा कार्डियो परफॉर्म करेगा तो ज़रूर ही उसका मसल लॉस होगा। पर बजाय कि एक जो जिसने अभी ट्रेनिंग शुरू ही करी है और उसके काफ़ी बॉडी फैट परसेंटेज है दूसरे पर्सन के, और वो कार्डियो करेगा तो उसके मसल लॉस होने के चांसेस हैं ही नहीं, क्योंकि उसके मसल है ही नहीं इतनी और काफ़ी सारा बॉडी फैट परसेंटेज है उसके लूज़ करने के लिए। तो इसलिए जिस भी चीज़ की हम बात कर रहे हैं आपको उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन समझनी पड़ेगी कि हम किस कंटेक्स्ट में वो बात कर रहे हैं, किस सिचुएशन के अंडर बात कर रहे हैं। ये प्रिंसिपल्स और मेथड्स और अंडरस्टैंडिंग द कंटेक्स्ट एक दूसरे से रिलेटेड हैं, क्योंकि आपको प्रिंसिपल समझने पड़ेंगे पहले, और जो मेथड्स हैं वो जो भी आपके सामने सिचुएशन है, कंटेक्स्ट है, आप उसे हिसाब से उस मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। तो इन दो चीज़ों का आपको काफ़ी ध्यान रखना है। मेरे मायने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही चीज़ें हैं, क्योंकि इस, इन चीज़ों को लोग नहीं समझते हैं। लोगों को चाहिए सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर। अब वो कह रहे हैं कि मुझे डाइट दे दो वेट लॉस के लिए, तो उन्हें डाइट चाहिए, उन्हें नहीं ये नहीं समझना है कि, कि आप कैलोरिक डेफिशिएंट क्या होता है, उसके प्रोटीन कितना होना चाहिए, वो लोग नहीं चाहते हैं। तो उसके दो तरीके हैं, चाहे तो आप अपना टाइम और एफर्ट लगा के इन चीज़ों को सीखें, या फिर आप जिसे इन चीज़ों के बारे में पता है उससे पे करें। यही तरीका है। अगर आप नहीं सीखेंगे तो आप दस लोगों से पूछेंगे कि इसका आप डाइट बता दो, दस अलग-अलग चीज़ें बताएंगे और आप कंफ्यूज रह जाएंगे। अगर आप इन चीज़ों को नहीं समझना चाहते हैं तो आप ऐसे ही लड़ते रह जाएंगे मेथड्स के बीच में। तो इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आप प्रिंसिपल्स को समझें और जो कंटेक्स्ट आपके सामने प्रोवाइड है, जो सिचुएशन है, आप उसे भी समझें। क्योंकि और जितनी भी रिसर्चेज होती हैं, एक और एग्जांपल देता हूँ, वो ज़्यादातर बिगिनर्स पे होती हैं, और क्या पता आप एक एडवांस लेवल एथलीट है तो क्या वो चीज़ें, तो क्या पता वो चीज़ें आप पे अप्लाई ना हो जो भी उस रिसर्च में जो किसी, किसी भी चीज़ के बारे में रिसर्च हुई है। तो इसलिए जो भी सामने, जो भी कंटेक्स्ट के हिसाब से आपके आंसर होंगे। अब आप मुझसे पूछ लेते हैं कि कार्डियो से मसल लॉस होता है नहीं होता, या फिर मेरे लिए पुश पुल लेग अच्छा है, या फिर और कोई भी क्वेश्चन है कि वेट गेन के लिए मुझे क्या खाना चाहिए, तो मुझे नहीं पता कि आपका कंटेक्स्ट क्या है, आप पहले क्या कर रहे हैं, आपकी मसल ग्रोथ नहीं हो रही, आपने कह दिया मसल ग्रोथ नहीं हो रही, तब उसके बीस री-, बीस से भी ज़्यादा रीज़न हो सकते हैं कि क्या पता आपकी फॉर्म सही ना हो, क्या पता आप इनफ एफर्ट ना लगा रहे हो, तो काफ़ी सारे रीज़न है। स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं होता, और मैं भी तभी आंसर दे पाऊँगा जब मुझे कंटेक्स्ट का पता होगा कि आप क्या, पहले क्या चीज़ें कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, और तो यही था। अब इस चीज़ के बारे में चाहूँ तो मैं लगातार बोले जा सकता हूँ, बस मैं यही होप कर रहा हूँ कि आपको इस चीज़ के बारे में पता लग गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। कि प्रिंसिपल्स ओवर मेथड्स, मेथड्स के बीच में मत फंसिए, प्रिंसिपल्स को समझिए, तभी आप मेथड्स को अच्छी तरीके से कंटेक्स्ट के हिसाब से अप्लाई कर पाएंगे। और कंटेक्स्ट को समझिए कि किस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब ऐसा नहीं है कि हम बात कर रहे हैं कि ए, ए टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, आप बी टॉपिक को ला रहे हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि कंटेक्स्ट को समझ रहे हैं आप। और जो मेरी अगली वीडियोस होंगी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आने वाली हैं काफ़ी, तो मेरा ये मेन गोल यही रहेगा कि मैं आपको प्रिंसिपल समझाऊं, पर हर एक चीज़ के बारे में मैं एक वीडियो में सारी चीज़ें नहीं बता सकता, तो इसलिए ये आपका भी काम है कि आप उन चीज़ों को समझें। तो बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं चाहूँ तो लगातार बोले जा सकता हूँ, पर होप करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट में बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगले टॉपिक्स के लिए कोई आइडिया आपको किसी चीज़ के बारे में चाहिए हो, और शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। बस इतना ही होता है शायद।